आज पटना के कंकड़ बाग में मुख मंत्री नितीश कुमार ने एक नए प्राइवेट अस्पताल जै प्रभा मेदानता का उद्घाटन किया उनके साथ इस मौके पर बिहार सरकार के उप मुख मंत्री तारकिशोर प्रशाद और स्वास मंत्री मंगल पांडे मौजूद रहें ये काफी बड़ा अस्पताल है और इसमें मरीजों को सारी सुक्सुविधाएं दी जाएंगी जो उनको इलाज के वक्त जरूरी होती है और सारी बीमारियों का यहाँ इलाज संभव हो पाएगा और क्या कुछ कह रहे हैं मुक मंत्री निदेश कुमार आई हम आपको सुनाते हैं आज खुशी की बात है कि यहां पर आए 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 आज जो जैप्रभा मेदानता अस्पताल का जो आज बाजापता उद्खाटन हुआ है इसके लिए हम सब लोगों को बहुत खुशी है और आप जानते हैं कि इसके लिए हम लोग कितना पहले से प्रयास किये सुरुवात की गई और जेपी की इच्छा जो थी जब वो जीवित थे तभी उनकी इच्छा थी कि भई कैंसर का इस बनना चाही अस्पताल और उसमें सुरुवात हुई आगे तो कुछ काम होता रहा लेकिन उत्रा नहीं तो उसी समय जब हम लोगों को काम करने का मौका मिल है कि 2005 से तो उसके बाद ही हम लोगों ने सोचा कुछ करें इसके लिए काफी विचार विमर्स करते हुए और अंत्तों गत्वा और ना जाने कितने जो अस्पताल चलाते हुं नों के साथ कितनी बाचीत और सब कुछ लेकिन कोई आके तयार नहीं हुए तो उनको तो खुश 2006 में इसका हम दोगों ने सिला न्यास किया और लास्ट तो आप जानते ही हैं कि एक हिस्सा का सुरू हुआ कि आप दोर लोहों को पेसंट को देखेंगे अब वो तो सुरुवात हुआ लेकिन अब दो सबसे ज़्यादा हमनों की इच्छा थी कि पूरा का पूरा हॉस्पिट सुरू हो जाए तो यह बहुत अच्छा हुआ कि आज इन्होंने दिखा दिया एक एक जगह पर देख लिए अब एक ही चीज़ हमने इनको कहा है वह कि एक कैंसर का जल्दी से जल्दी वह भी काम सुरू करा दिए क्यूंकि स्रधेज जेपी की इच्छा जो थी तो यही था क कैंसर का स्पताल होन अच्छी तो यहां पर बाकी सब चीज तो कर दिया है और जो पहले से इनके साथ जो बातचीत हुई है गरीब गुर्वा तबके की लोग आएंगे तो पचीस परसेंट उसके लिए इंतिजाम रखे हैं और उनका जो ट्रीटमेंट है तो जो होता है अच использовать है जो है तो उसी हिसाप से होगा यहां का ट्रीटमेंट उतना ही पैसा लगेगा सारी बात और हमारे जितने सरकारी कर्मचारी हैं इन सब drives के लिए भी यहां पर पहली से अग्रीमेंट है तो उनका भी जो treatment होगा वो normal rate मतलब इनका जो अपना rate है उस पर ने बलकि कम rate पर होगा कि सारी बात है और उससाब से तो यह करेंगे ही तो यह हमको पूरा भरोसा आप सुरू हो गया सबको सुधा होगी और एक private hospital के रूप में तो बहुत नाम है इनकी अस्पताल का और कई ज इतना में भी इसकी शुरुवारती लोगों ने कर दी है और जान लिजे कि नाम भी इनके साथ जुड़ गया जै प्रभाव मैदान ता तो आप सोच लिजे कि अब जेपी के साथ लगाओ इनका रहेगा तो निश्चित रूप से सब लोगों के साथ बहतर treatment हो यह तो इनका ह आज मुझको कुछी हुई है इसलिए अब हमनों कुछ बात को ले करके satisfaction है संतोस हुआ है और जो बात कहनी थी उतनी बात करते हैं इसलिए आप लोगों भी आज देखे हैं उस पर कुछ बात करने की क्या जरूबते हैं जनता माली है इस सब पर बात नहीं किया ज़ता है कुछ लोग ऐसे ही बोलते रहते हैं तो आपने सुना कि किस तरीके से मुक मंत्री इंदीश कुमार ने कहा है कि हमने बिहार की स्वास व्यवस्थाओं को बहतर बनाने के लिए कई प्रयास किया और हम निरंतर प्रयास कर रहे हैं और इसी प्रयास में यह नया लोगों के स्वास व्यवस्था को और भी बहतर करेगा और हम लोग भी लगतार नजर बनाएवे हैं और मेदानता स्पताल के जो प्रबंदक हैं उनका भी काफी नाम है स्वास्त के छेत्र में और वो लोग भी लोगों को बहतर सुविदा बहतर स्वास्त सुविदा झाल झाल